मैं उत्तर प्रदेश राजेश टंडन मुक्त विश्वविद्यालय में शिक्षा विद्या शाखा में शिक्षा प्रभारी के रूप में एक आचार्य के रूप में कार्यरत हूँ। मेरा नाम Pardeep Kumar Pandey है और मैं हमारे विद्यार्थियों का कहना चाहिए स्नातक स्तर पर जो प्रवेश है उसमें विद्यार्थियों में प्रत्ययों का निर्माण स्पष्टीकरण से हो सके, इस दृष्टिकोण से मैं शिक्षा शास्त्र स्नातक स्तर के विषय के प्रथम प्रश्न पत्र, जिसका कोड UGED 101 है, के प्रश्न पत्र शिक्षा के सिद्धांत Principles of Education के अंतर्गत व्याख्यान की चर्चा के लिए उपस्थित हुआ हूँ। आशा है मैं आप लोगों के आशाओं के अनुरूप अपनी बात रख सकूँगा। आइए हम लोग आगे चर्चा करते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, आज हम लोग शिक्षा शास्त्र विषय के स्नातक पाठ्यक्रम के अंतर्गत शिक्षा की अवधारणा, जो प्रथम प्रश्न पत्र है शिक्षा के सिद्धांत Principles of Education की जो प्रथम इकाई है शिक्षा की अवधारणा, जिस पर एक व्याख्यान के अंतर्गत हम लोग कुछ चर्चाएं कर चुके हैं। उस चर्चा में हमने आपने इस बात की चर्चा की कि हम शिक्षा के प्रत्यय को समझें और उस समझने और समझाने के दौरान हमने आपने मुख्यतः तीन बातों पर ध्यान दिया और जिसकी चर्चा की और सीखा। प्रथम बात तो ये थी कि शिक्षा का जो शाब्दिक अर्थ है, चाहे वो हिंदी का शिक्षा शब्द हो या आंग्ल भाषा में एजुकेशन, इस शब्द की व्युत्पत्ति और इसका अर्थ, इस पर हम लोगों ने चर्चा की थी, जिसे हम लोगों ने कहा कि यह शिक्षा का शाब्दिक अर्थ है। दूसरे रूप में हमने शिक्षा के संकुचित अर्थ पर ध्यान दिया, जो सामान्य रूप से हम लोग जानते हैं और जिस पर हम लोग बातचीत करते हैं। परंतु हमने आपने पाया कि संकुचित अर्थ अपने आप में पर्याप्त नहीं है। इस पर आगे बढ़ते हुए जो शिक्षा शास्त्री, दर्शन शास्त्री, समाज शास्त्री, मनोवैज्ञानिक इत्यादि लोगों ने जो विशद चर्चाएं की, उसके आधार पर हम सब ने शिक्षा के विस्तृत अर्थ को भी समझा और जाना।
इन सब बातों के साथ साथ यह आवश्यक है कि हम ये भी जानें कि शिक्षा से जुड़े हुए कुछ और भी संप्रत्यय हैं जो आप लोगों के कहीं ना कहीं अनुभव में सुनने में आते हैं। उदाहरण के लिए एक शब्द है सूचना, इंफॉर्मेशन। तो हमें आपको जानना है कि शिक्षा और सूचना क्या एक ही बात है? कुछ और शब्द हैं जैसे शिक्षण, टीचिंग, इसको भी जानना है कि क्या शिक्षा और शिक्षण एक ही बात है। इसी तरीके से अधिगम या सीखना, ये भी शिक्षा से जुड़ा हुआ संप्रत्यय है, जिसमें हम लोग कभी-कभी इस बात की भ्रम की स्थिति में पहुंचते हैं कि क्या सीखना ही शिक्षा है, दोनों में क्या अंतर है। इसी तरीके से और भी संप्रत्यय हैं, चाहे वो अनुदेशन यानी इंस्ट्रक्शन का शब्द हो या उपाधि या डिग्री का शब्द हो। इन संप्रत्ययों को कहीं ना कहीं हम शिक्षा से जुड़ा हुआ पाते हैं और वास्तव में ये जुड़े हुए भी हैं, परंतु हमें आपको यह अत्यंत आवश्यक है एक शिक्षा शास्त्री के विद्यार्थी के रूप में कि हम इन संप्रत्ययों के बारे में एक समझ विकसित कर सकें और कभी भी किसी भी स्थान पर हम इस बात में सक्षम हो सकें कि यदि कोई दूसरा व्यक्ति इन शब्दों का प्रयोग कर रहा है और वो आपसे जानना चाहता है कि क्या यही शिक्षा है, तो आप स्पष्ट रूप से यह बता पाने में सक्षम हो जाएं कि नहीं, यह वास्तव में शिक्षा के साथ जुड़े हुए या तो उसके सहायक संप्रत्यय हैं या उसके एक अंग के रूप में हैं। आज हम लोग इन्हीं संप्रत्ययों की चर्चा करेंगे और इन सब संप्रत्ययों को समझने का प्रयास करेंगे। यह वास्तव में शिक्षा शास्त्र की जो प्रथम इकाई है शिक्षा की अवधारणा, इसी के अंतर्गत ही यह दूसरा व्याख्यान है और इसी के अंतर्गत हम लोग इसकी चर्चा करेंगे। वास्तव में जब हम सूचना की बातचीत करते हैं, एक एक प्रत्यय पर हम लोग चर्चा करते हैं। हम लोग जब कहते हैं सूचना, इंफॉर्मेशन, ये क्या है और शिक्षा से इसका क्या संबंध है, इसलिए इस, इस संप्रत्यय की चर्चा आवश्यक है, क्योंकि जब हम कहते हैं कि सम्राट अशोक के पिता का नाम क्या था, भारत की राजधानी क्या है, भारत के पड़ोसी राज्य क्या हैं, अमुक स्थान पर यह घटना कब हुई थी, इस घटना में कौन किसके साथ जीता अथवा कौन किसके साथ हारा, ये सब बातें केवल और केवल एक सूचना मात्र हैं। उदाहरण के लिए जब हम कहते हैं कि अरे हमने इतिहास विषय में शिक्षा प्राप्त की है, तो वास्तव में ये एक भ्रमात्मक कथन है। क्यों? क्योंकि शिक्षा, इतिहास में शिक्षा प्राप्त करने का तात्पर्य कतई नहीं है कि आप शिक्षित हैं। ये केवल सूचना देता है कि आपने इतिहास विषय का अध्ययन किया और इतिहास विषय में कुछ तथ्यों को जाना। उन तथ्यों के जानकारी के आधार पर यह कह देना कि हमने शिक्षा प्राप्त कर ली है, यह न तो पर्याप्त है और ना ही पूर्ण है। तो सूचनाएँ क्या हैं? सूचनाएँ वास्तव में सूचनाओं का संबंध कुछ अंकों से है, कुछ संख्याओं से है, कुछ शब्दों से है और कुछ वाक्यों से है जो या तो भूतकाल में घटित हुई घटनाओं से संबंधित हैं अथवा वर्तमान में घट रही घटनाओं से संबंधित है अथवा भविष्य के अनुमान से संबंधित है। तो वास्तव में ये है क्या? शिक्षा नहीं है, ये केवल सूचना है। सूचना मीन्स फैक्ट्स, तथ्य, in the form of numbers, in the form of words, in the form of sentences. ये केवल एक तथ्य मात्र हैं जो किसी भी घटना अथवा किसी भी कार्य के बारे में हमको जानकारी देते हैं। अर्थात शिक्षा के अंतर्गत जो हम लोगों ने शिक्षा की एक व्यापक परिभाषा पर दृष्टिपात किया था, जब हम कहते हैं कि शिक्षा क्या है, तब हम कहते हैं कि शिक्षा ज्ञानार्जन, कौशल प्राप्ति की जीवन पर्यंत चलने वाली एक सर्वांगीण विकास की प्रक्रिया है। तो जब हम इसकी बात करते हैं तो केवल फैक्ट जान लेना, केवल ज्ञान के एक खंड को जान लेना शिक्षा को पूरा नहीं करता, परंतु ये सूचनाएँ शिक्षा के लिए आवश्यक हैं। तो हम कह सकते हैं कि सूचनाएँ शिक्षा नहीं है, बल्कि शिक्षा के अंतर्गत केवल और केवल उसके सहायक अंग के रूप में होती हैं। मेरी समझ से ये आपको स्पष्ट हो गया होगा कि शिक्षा और सूचना में क्या संबंध है और क्या अंतर है। इसी तरीके से इससे जुड़े हुए जो दूसरे शब्द हैं, चाहे वो शिक्षण हो या अधिगम हो। अधिगम मीन्स सीखना, लर्निंग। शिक्षण मीन्स जिसको अंग्रेजी में हम लोग टीचिंग कहते हैं, या दूसरा शब्द अध्यापन। ये भी जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रियाएँ हैं, इसमें भी सर्वांगीण विकास के तथ्य सम्मिलित हैं, ये भी परिवर्तनशील हैं। तो फिर शिक्षा और इनमें अंतर क्या है? बहुत अंतर है। ये भी शिक्षा के एक सहायक अंग के रूप में जुड़े हुए संप्रत्यय हैं। शिक्षण वास्तव में किसी भी बालक के सीखने के लिए या उसके सीखने को प्रभावित करने वाले परिस्थितियों के निर्माण की प्रक्रिया मात्र है। अर्थात अगर हम लोग फिर से एक संक्षेप में आप अन्य प्रश्न पत्रों में इसकी विषय चर्चा पढ़ेंगे, यहाँ पर इतना पर्याप्त है कि शिक्षण वास्तव में एक प्रक्रिया तो है। कैसी प्रक्रिया है? जिसमें सीखने की परिस्थितियों के निर्माण का सृजन किया जाता है, साथ ही सीखने के लिए उत्प्रेरक परिस्थितियां निर्मित की जाती हैं। अर्थात जो हमारा बालक है या सीखने वाला है या शिक्षार्थी है, वह सीखने के लिए उत्साहित हो सके। शिक्षा नहीं है, यह शिक्षा प्राप्ति का एक सहायक और आवश्यक अंग है। तो शिक्षण वास्तव में सीखने की परिस्थितियों के निर्माण तथा सीखने की उत्सुकता जागृत करने की प्रक्रिया मात्र है। फिर अधिगम या सीखना क्या है? सीखना भी, सीखना वास्तव में हमारे शिक्षण का जो परिणाम है वही सीखना है। तो अगर शिक्षा को देखें तो शिक्षा के तीन भाग हम लोग स्पष्ट कर सकते हैं, एक सैद्धांतिक पक्ष, एक क्रियात्मक पक्ष और एक परिमाणात्मक पक्ष। जो सैद्धांतिक पक्ष है उसका संबंध शिक्षा के उद्देश्यों से होता है, शिक्षा के प्रत्यय से होता है। क्रियात्मक पक्ष वो शिक्षण है। इन सिद्धांतों को जब क्रिया में लाने के लिए जो प्रक्रिया की जाती है वो क्रियात्मक पक्ष शिक्षण है, और इसका जो परिमाणात्मक पक्ष है शिक्षा का, वही सीखना है, वही अधिगम है। अर्थात जब कोई बालक निश्चित उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किसी माध्यम में सीखने के निर्माण की परिस्थितियों में सीखने के लिए उद्यत होता है और उसके पश्चात वह उस प्रक्रिया से गुजरने के बाद उसमें जो बिहेवियरल चेंज होता है या जो व्यवहारिक परिवर्तन या व्यवहारिक परिमार्जन होता है, तो वो जो परिमार्जन या परिवर्तन है वही हमारा अधिगम है। शिक्षण के तीन या चार सातत्य होते हैं जो कहीं ना कहीं बुद्धि के प्रयोग से जुड़े होते हैं। इन चार सातत्य को बिल्कुल स्पष्ट रूप में अलग नहीं किया जा सकता, परंतु एक साथ जुड़े होते हैं और उसी से जुड़ा हुआ एक प्रत्यय जन्म लेता है जिसको हम लोग कहते हैं प्रशिक्षण या ट्रेनिंग। तो क्या ट्रेनिंग शिक्षा? इस पर भी हमें ध्यान देना पड़ेगा। शिक्षण प्रक्रिया के अंतर्गत जिसमें सबसे कम बुद्धि का प्रयोग होता है, जिसमें बहुत औपचारिक शिक्षा की आवश्यकता नहीं होती है, वो होती है कंडीशनिंग। जब बच्चा जन्म लेता है, जन्म के बाद धीरे धीरे उसकी बुद्धि का विकास होता है, लेकिन बहुत कम अल्प बुद्धि का विकास हो पाया होता है, उस समय उसको हम कुछ आदतें सिखाते हैं। आदतें मीन्स कि ये काम ऐसे करो, ये काम ऐसे करो, ये ऐसे ऐसे। ये कैसे सीखता है बच्चा? वहाँ पर कंडीशनिंग का सिद्धांत काम करता है, सहसंबंधन का काम सिद्धांत करता है। अर्थात जिसमें बुद्धि का बहुत कम प्रयोग होता है, केवल और केवल अनुकरण और अभ्यास के माध्यम से कोई बात सीखने सिखाने की होती है, तो इस प्रकार का शिक्षण कंडीशनिंग कहलाता है। दूसरा स्तर जिसमें बुद्धि का प्रयोग तो होता है परंतु कम, वही प्रशिक्षण है। अर्थात कुछ कौशलों के लिए पर्याप्त अभ्यास यदि करा दिया जाए तो वही प्रशिक्षण है। परंतु प्रशिक्षण हम कहें कि वही शिक्षा है, क्यों? क्योंकि प्रशिक्षण तो जानवरों को भी दिया जाता है। तो क्या कुत्तों को यदि हम प्रशिक्षित कर रहे हैं तो क्या हम कुत्तों को शिक्षित कर रहे हैं? नहीं, हम केवल प्रशिक्षित कर रहे हैं। अर्थात जहाँ पर कुछ कार्यों के लिए हस्त कौशल इत्यादि के अभ्यास को करा करके उस कार्य में दक्ष बनाया जाता है, वो प्रशिक्षण कहलाता है, शिक्षा नहीं। और आगे बढ़ते हैं, जो अभी हमने एक शब्द की चर्चा की थी जिसे हमने कहा इंस्ट्रक्शन, अनुदेशन। अनुदेशन शिक्षण का ही एक भाग है जो कक्षा कक्ष में घटित होता है। औपचारिक शिक्षा के अंतर्गत या अनौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत जब हम किसी चीज़ को सीखने के लिए तथ्य एवं सूचनाएं प्राप्त करते हैं या कराते हैं तो ये इंस्ट्रक्शन कहलाता है। लेकिन ये इंस्ट्रक्शन गोल ओरिएंटेड होते हैं, ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड होते हैं, उद्देश्य आधारित होते हैं। यानी ये फैक्ट यदि हम सीखेंगे या सिखाएंगे तो यह व्यवहार परिवर्तन होने की संभावना है, यानी उसका उद्देश्यों से सीधा संबंध है। तो ऐसा शिक्षण जिसके माध्यम से हम कुछ सूचनाएं और कुछ व्यवहारिक गतिविधियां सिखा करके विद्यार्थियों को किसी उद्देश्य विशेष की ओर अग्रसर करते हैं तो उसे हम इंस्ट्रक्शन कहते हैं। परंतु यहाँ भी शिक्षा पूरी नहीं होती, शिक्षा यहाँ पूरी नहीं हुई। शिक्षा अनुदेशन नहीं है या अनुदेशन शिक्षा नहीं है, वो भी एक भाग है जो शिक्षण के एक भाग के रूप में काम करता है। इंस्ट्रक्शन वास्तव में किसी उद्देश्य विशेष के लिए की जाने वाली गतिविधियां या सूचना पहुंचाने वाली गतिविधियां अनुदेशन के अंतर्गत आती हैं, क्योंकि उसमें व्यक्ति का ज्ञानार्जन भी हो जाता है, कौशल अर्जन भी हो जाता है, लेकिन कुछ और जो भावात्मक परिवर्तन से संबंधित चीज़ें हैं जो हम अपने शिक्षक या सीखने वाले के व्यवहार के द्वारा हमें जो अनुभव प्राप्त होते हैं, उसके आधार पर जब हम निर्णय करने की क्षमता में पहुंचते हैं, अनुदेशन में निर्णय की क्षमता प्राप्त नहीं होती है। वही शिक्षण का चौथा भाग होता है, जिसे हम इंडोक्ट्रिनेशन या प्रतिपादन कहते हैं, जिसका संबंध चिंतन से होता है। अभी तक अनुदेशन जो हमारा था वो बोध स्तर तक था या स्मृति स्तर तक था। भारतीय वांग्मय में सीखने की तीन स्थितियां हैं, स्मृति, बोध और चिंतन। तो ये जो स्थितियां हैं तीन, कंडीशनिंग, प्रशिक्षण और अनुदेशन, ये स्मृति और बोध स्तर तक का कार्य करता है शिक्षण में। जो चौथा चिंतन का स्तर स्तर है वही इंडोक्ट्रिनेशन कहलाता है। तो अभी हमने आपने जो चर्चा की कि शिक्षा एक बृहत शब्द है। शिक्षा ना तो केवल शिक्षण मात्र है, ना ही अनुदेशन है, ना ही प्रशिक्षण है, ना ही सूचना है। तो मेरी समझ से ये बात आप लोगों को स्पष्ट हो गई होगी कि ये सारे प्रत्यय शिक्षा के संबंधित प्रत्यय तो हैं, परंतु शिक्षा नहीं है। शिक्षा के सहायक तो हैं, परंतु शिक्षा नहीं है। शिक्षा के एक अंग तो हैं, परंतु शिक्षा नहीं है। मेरी समझ से ये बात स्पष्ट हो गई होगी। इसी तरीके से एक और बात आती है कि जब हम कहते हैं अरे उसने बीए कर ली है, अर्थात वो शिक्षित हो गया। जनसामान्य में हम लोग शिक्षा को इसी रूप में देखते हैं। यदि उसको लिखना पढ़ना ये सब आता है तो हम कहते हैं कि ये शिक्षित है। उसने कुछ उपाधियां हासिल कर ली तो हम कहते हैं शिक्षित है। ये भी वास्तव में सत्य नहीं है। उपाधियां होती क्या हैं? किसी ज्ञानात्मक क्षेत्र से संबंधित या कौशल क्षेत्र से संबंधित कुछ बातों को जान लेना और सीख लेना और इसके बाद एक जांच की प्रक्रिया से गुजरने के उपरांत जब इस बात का प्रमाणीकरण किया जाता है कि अमुक को अमुक प्रश्नों के उत्तर आते हैं, इसलिए इसको ये प्रमाण पत्र दिया जा सकता है, यही उपाधि। ये शिक्षा नहीं है। एक ग्रामीण व्यक्ति जिसने कभी शिक्षा नहीं प्राप्त की है वो जीवन के क्षेत्र में बहुत शिक्षित हो सकता है। और एक जिसकी चर्चा हम लोग अक्सर कभी-कभी कमेंट के रूप में, आलोचना के रूप में भी बोल देते हैं, बीए पास है लेकिन उसको ये नहीं आता। अर्थात एक उपाधि धारक शिक्षित हो यह आवश्यक नहीं है। तो मेरी समझ से ये बात भी स्पष्ट है कि उपाधि या साक्षरता, ये दोनों शब्द क्या हैं? साक्षरता तो केवल इस बात को बताती है कि हम कुछ चीज़ों को लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। प्रारंभिक स्तर पर यह साक्षरता है, शिक्षा नहीं है। इसी प्रकार से उपाधियां किसी परीक्षण के माध्यम से जांच करने के आधार पर कुछ तथ्यों को, कुछ कौशलों को जान लेने का एक प्रमाण पत्र मात्र है, शिक्षा नहीं है। तो मेरी समझ से ये बात बहुत स्पष्ट रूप से हमें आपको जानने की आवश्यकता है कि इन हम सब सारे शब्दों को भी जान लें और पहचान लें, क्योंकि शिक्षा का जैसे जैसे आप इसके अन्य प्रश्न पत्रों की ओर जाएंगे, जैसे जैसे आप और उच्च शिक्षा की ओर जाएंगे, इन संप्रत्ययों से आपको बार बार गुजरना होगा। तो आगे जो और बड़े संप्रत्यय हैं या इन शब्दों का प्रयोग जिन जिन जगहों पर होगा, ये हमारे आपके लिए यह जानना बहुत आवश्यक है कि इन हम संप्रत्ययों के वास्तविक अर्थों को जान सकें और समझ सकें कि शिक्षा क्या है, शिक्षा का संकुचित अर्थ, शाब्दिक अर्थ, व्यापक अर्थ, इनको समझें और इससे जुड़े हुए जो संप्रत्यय हैं, चाहे वो सूचना का हो, चाहे वो उपाधि का हो, चाहे वो साक्षरता का हो, चाहे वो प्रशिक्षण का हो, चाहे वो अनुदेशन का हो या शिक्षण का हो, इन सब प्रत्ययों में हमने ये जाना कि ये सभी शिक्षा के सहायक हैं, शिक्षा के सहायक अंग हैं, शिक्षा से जुड़े हुए संप्रत्यय हैं, परंतु शिक्षा नहीं है। अब कहीं ना कहीं अभी हमने आपने ये बिल्कुल स्पष्ट जान लिया कि शिक्षा क्या है, परंतु शिक्षा क्यों, क्यों मीन्स हमारे शिक्षा या हम पढ़ने लिखने के लिए कहते हैं कि नहीं पढ़ना आवश्यक है। क्यों आवश्यक है भाई पढ़ना? निश्चित रूप से कुछ ना कुछ विद्यार्थी सोचते हैं, कुछ विद्यार्थियों के अभिभावक सोचते हैं और कुछ शिक्षक सोचते हैं, कुछ समाज के लोग सोचते हैं। लेकिन क्या सोचते हैं, यानी ये कौन कहता है कि नहीं आप पढ़ो और इस, इसको पढ़ो? क्यों? क्योंकि ये निश्चित है कि कुछ ना कुछ हम सोचते हैं कि ये होगा, और ये जो होगा कि जब हम बातचीत करते हैं उसे ही हम शिक्षा के उद्देश्य कहते हैं। जो हम अगला व्याख्यान करेंगे उसमें हम शिक्षा के उद्देश्यों की चर्चा जारी रखेंगे, जिसका संबंध आपके इस प्रश्न पत्र की इकाई दो से होगा। आप सबने बहुत सहयोग दिया इस व्याख्यान को सुनने में। मुझे आशा है कि आप लोग आज की चर्चा से निश्चित रूप से लाभान्वित हुए होंगे। अब आगे व्याख्यान में हम अगले इकाई की चर्चा करेंगे। धन्यवाद।